जिस आदमी की सियासत केवल एक खास वर्ग के वोटो पटिकी हो वो उनके तुष्टी करन के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है और गिपने की हद अखिलेश ने तब पार करी जब देश की अखंड़ता पर लगे धाराख पीन सो सत्तर जैसे दाख को साफ किया गया जब देश की एकता और अखंड़ता को लेकर कश्मीर से धाराख तीन सो सत्तर हटाने का प्रस्ता पाया तो इस लट्टेरे अकिलेश और इसकी गुड़ों ने जम कर इसका विरोत किया और पाकिस्तान की भाशा बोली बुलायम के नलायक टीपो ने कश्मीरियों को उपसाने का प्रयास किया जो लोगों ने सड़कों पर खुशी मनाई है जो आज उनके साथ हुआ है वो आप और हमारे साथ भी कल होगा आप के और हमारे साथ भी होगा जबकि धारा 373 हटने से कश्मीर में शान्ती का महौल था और कश्मीर में भी रास्टे धुच्छान से लहरा रा था इस नक्टेडे के सांसत राम गुपाल यादव ने इस देशित फैसले को अस्विधानिक बताया था यह बहुत ही गलत हुआ है संब्यदानिक प्रक्रिया को नहीं अपनाया गया बेपक्ष की अवाज को बुल्डोज किया गया और इस तरह सगर कोई लोग समझते हैं कि जननता को पुलिस के बल पर दवा लेंगे द्यासियस बात कावा है करह भी जनता को पुलिस के बल पर दवाया नहीं गया यह कश्मीर को आझ नहों ने बिल्कुल हिंदोस्तान से अलिक्र करने की बबस्ता कर दीं सबा के S.C. हसन ने कहा आजवादी कहने वाले सकता कि इन भूके भीडियों ने भारत मातकी एकता और अखंड़ता को वापस दिलाने वाले एक फैसले का विरोड किया था तो आज आज आप भी कसम खाईए कि देश के इन गड़ारों को मिट्टी में मिला देना है ताकि फिर कोई इस देश से गड़ारी करने की ना सोच सके